हे एवरीबॉडी, मैं हूँ वर्षा, स्वागत है आपका Niveshology में। आज हम बात करेंगे clean science and technology के बारे में। अब इसका बेसिकली क्लीन साइंस एक स्पेशलिटी केमिकल में काम करती है। सो, uh, इनके तीन डिविजन्स हैं, एक आपका परफॉर्मेंस केमिकल्स आ गया, एक आपका फार्मास्यूटिकल आ गया और तीसरा आपका एफएमसीजी केमिकल्स आ गया। अब इन तीनों में जैसे परफॉर्मेंस केमिकल्स में आपके इनके जो प्रोडक्ट्स हैं, मैं उनका नाम ले लूँ तो एम ई एच क्यू है, बी एच ए है और ए पी है। हम आगे देखेंगे। अगर मैं फार्मा की बात करूँ, गुआयाकॉल और डी सी सी इनके कुछ प्रोडक्ट्स हैं। अगर मैं एफ एम सी जी की बात करूँ तो फोर एम ए पी इनका एक प्रोडक्ट है। अब ये प्रोडक्ट के एप्लीकेशंस हम आगे देखेंगे, मैं आपको फाइव मिनट्स में बता दूंगी, लेकिन पहले ना हम इनका वैल्यू चेन देखते हैं, क्योंकि इनका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आप, आप, आप इनके मार्जिन्स देख लो, आप इनकी ग्रोथ देख लो, बहुत अच्छी ग्रोथ हुई है। सो मार्जिन्स बहुत अच्छे। तो पहले मैं आपको वैल्यू चेन बता देती हूँ कि ये कैसे, अ, अ, कैसे डाउनस्ट्रीम प्रोडक्ट्स में है या फॉरवर्ड इंटीग्रेशन कैसा है इनका, बैकवर्ड इंटीग्रेशन कैसा है। एक बार आपको वैल्यू चेन समझ में आ गई ना तो आपको एप्लीकेशंस मैं आपको बाद में बता दूंगी। सो, अगर मैं इनकी वैल्यू चेन देखूँ तो इनका मेन जो पहले, पहले आता है फिनॉल। फिनॉल से ये एनिसोल बनाते हैं। अब ये एनिसोल जो है बेसिकली आप समझिए कि इनका एक रॉ मटेरियल है जो बाकी सारे प्रोडक्ट्स को बनाने में मदद करता है। सो, एनिसोल से ये एम ई एच क्यू बनाते हैं, एम ई एच क्यू से ये बी एच ए बनाते हैं, ठीक है। एनिसोल से ग्वाइकॉल भी बनता है। सो बेसिकली एनिसोल जो इनका की मटेरियल है उससे ये सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं। आपका फोर एम ए पी जो, अ, F M C G, F M C G chemical, uh, segment में है, आपका ग्वाइकॉल जो फार्मा में है, M E H Q, B H A, सब ये एनिसोल से बनता है। अब दो हज़ार सत्रह अठारह तक क्या होता था ना कि ये जो एनिसोल है ये लोग बाहर से लेते थे, फिर इन्होंने इन हाउस बनाना इसको शुरू किया। तो ये लोग अब कोई भी केमिकल बनाने के लिए आपको एक टेक्नोलॉजी लगती है, राइट। सो ये लोग लिक्विड बेस्ड टेक्नोलॉजी यूज़ करके, अ, ये एनिसोल बनाते थे। लेकिन एक साल बाद ऑलमोस्ट 2019 में इन्होंने वेपर फेस टेक्नोलॉजी यूज़ करके एनिसोल बनाना शुरू किया और फिर इन्होंने वो कैपेसिटी ट्रिपल कर ली। इसके वजह से क्या हुआ, इनके मार्जिन्स बहुत बहुत बढ़ गए। तो आप पिछले तीन साल में देखिए इनके मार्जिन्स बहुत बढ़ चुके हैं because of this. एक तो उन्होंने एनिसोल खुद बनाना शुरू किया, वहाँ पे बैकवर्ड इंटीग्रेशन आ गया। फिर एक साल बाद इन्होंने वेप, वेपर फेस टेक्नोलॉजी के थ्रू एनिसोल बनाया, जो ग्लोबली ये इकलौती कंपनी है जो वेप, वेपर फेस, टेक्नोलॉजी यूज़ करके एनिसोल बनाती है। तो इसके वजह से इनके रेवेन्यूज़ भी काफ़ी अच्छे बढ़े, फिर, अ, इसके वजह से मार्जिन्स भी बहुत अच्छे बढ़े। तो आप इनका वैल्यू चेन देखोगे ना तो फिनॉल से जैसे मैंने कहा एनिसोल बनता है, एनिसोल से एम ई एच क्यू, तो एम ई एच क्यू ये बेचते हैं, एम ई एच क्यू से बी एच ए बनता है, बी एच से बी एच ए अगेन ये बेचते हैं।
अब ये जो एम ई एच क्यू है ना, बेसिकली ये हाइड्रोकोनाइन, एक हाइड्रोकोनाइन करके एक केमिकल है, उसका डेरिवेटिव है। ओके, सो ये जो हाइड्रोकोनाइन है ये बहुत सारी कंट्रीज़ में बैंड है। नॉर्मली ये स्किन रिलेटेड, अ, प्रोडक्ट्स में यूज़ होता है। सो ये जो कंपनी है एम ई एच क्यू हाइड्रोकोनाइन से ना बनाते हुए ये एनिसोल से बनाती है, क्योंकि एनिसोल से एम ई एच क्यू बनाती है। सो ऐसे बहुत सारे अलग-अलग प्रोसेसेस उन्होंने डेवलप किए हैं जिसकी वजह से इनको कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस आया है। अब ये जो ग्वाइकॉल एक है फार्मा में जो इनका एक प्रोडक्ट है, सो ग्वाइकॉल से भी एक नया प्रोडक्ट बना रहे हैं वेराट्रॉल नाम का। सो the thing is, जो आप, मैं आपसे बोल रही थी कि इनका सीक्रेट सॉस क्या है, इनके खुद के ऐसे प्रोसेसेस हैं जिसके वजह से, जि-, जिसके वजह से इनको बहुत सारा कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस मिलता है। जैसे आपको अगर विनती याद होगा, ठीक है, विनती में हमने ये इस, इस टॉपिक की बात की थी कि जो भी प्रोडक्ट रहता है उनसे या तो वो बैकवर्ड इंटीग्रेट करते हैं या तो फॉरवर्ड इंटीग्रेट करते हैं, राइट। जैसे एम ई एच क्यू से B H, B H A जो ये बना रहे हैं क्लीन साइंस, वो फॉरवर्ड इंटीग्रेशन हो गया। तो हर केमिकल से एक डाउन स्ट्रीम प्रोडक्ट्स ये लोग बना देते हैं। जैसे ग्वाइकॉल के थ्रू अब ये जो न्यू प्रोडक्ट मैंने आपसे कहा वो बनाएंगे, right. So this is actually, this is the, uh, value chain, this is the process जो क्लीन साइंस बेसिकली यूज़ करती है और इसके वजह से इनके मार्जिन्स काफ़ी अच्छे बढ़े हैं। और जो बी एच ए है इनका, तो बी एच ए बेसिकली बहुत ही हाई मार्जिन प्रोडक्ट है, followed by M E H Q. तो आप अगर इनके मार्जिन्स इंक्रीज होते देख रहे हो, एक तो एनिसोल की वजह से जो मैंने आपसे कहा वो, अ, वे, वेपर फेस टेक्नोलॉजी की वजह से, फिर क्या हो गया बी एच ए क्योंकि हाई मार्जिन प्रोडक्ट है उससे कंट्रीब्यूशन बढ़ा, तो अगेन मार्जिन्स भी काफ़ी अच्छा बढ़ा और रेवेन्यू में भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ आई है। So this is basically the value chain of Clean Science. अब हम पर्टिकुलर सेगमेंट की बात करते हैं जिसके अंदर क्या-क्या इनके प्रोडक्ट्स हैं और उनके क्या-क्या उन प्रोडक्ट्स कहाँ कहाँ आप, एप्लीकेशन उन प्रोडक्ट्स का कहाँ है, हम उसकी बात करेंगे। अब आपको आसानी से समझ में आ जाएगा क्योंकि आपको वैल्यू चेन समझ में आ चुकी है। पहला सेगमेंट है इनका, अ, अ, परफॉर्मेंस केमिकल्स। तो परफॉर्मेंस केमिकल्स क्या होता है? सो बेसिकली कोई भी प्रोडक्ट में परफॉर्मेंस केमिकल डालने से उस प्रोडक्ट को परफॉर्म करवाता है बेसिकली। ओके, सो आप सर्फ एक्सेल देख लो, वहाँ पर परफॉर्मेंस केमिकल्स ऐड होते हैं, राइट। हर एक इंडस्ट्री में परफॉर्मेंस केमिकल्स ऐड किए जाते हैं ताकि वो एंड प्रोडक्ट को वो परफॉर्म करवाए। अब इनके परफॉर्मेंस केमिकल्स के अंदर इनके दो प्रोडक्ट हैं, एक है एम ई एच क्यू, दूसरा है इनका B H A. So M E H Q जैसे हमने बात की थी किससे बनता है, एनिसोल से बनता है। बी एच ए कैसे बनता है, anisole, M E H Q, M E H Q से बी एच ए बनता है। ओके, अब जो एम ई एच क्यू है बेसिकली ये कहाँ यूज़ होता है, तो हम, मैंने आपसे बात की थी कि एम ई एच क्यू ये दुनिया में एक ही ऐसी कंपनी है जो M E H Q through anisole बनाती है। अब, अ, एम ई एच क्यू का अगर मैं एप्लीकेशन बताऊं तो वो इंक इंडस्ट्री में यूज़ होता है, आपके स्किन रिलेटेड प्रोडक्ट्स में यूज़ होता है, एग्रोकेमिकल्स में यूज़ होता है, एज एन इंटरमीडिएट यूज़ होता है फार्मास्यूटिकल्स में, right. So almost M E H Q का अगर आप मार्केट देखोगे तो ऑलमोस्ट फाइव टू एट परसेंट से grow, five to five, five to six percent से ग्रो कर रहा है और ये कंपनी ग्लोबली नंबर वन है जो एम ई एच क्यू बनाती है। इनके कॉम्पिटिटर्स अगर आप एम ई एच क्यू में देखोगे तो कैमलिन है और सॉल्वे है। परफॉर्मेंस केमिकल्स में इनका सेकंड प्रोडक्ट है बी एच ए। अब बी एच ए बेसिकली कहाँ यूज़ होता है? आपका फीड एंड फूड इंडस्ट्री में बेसिकली यूज़ होता है एज एन एंटीऑक्सीडेंट। तो फीड इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। और अगर मैं इसकी ग्रोथ ड्राइवर की बात करूँ तो क्यों यहाँ पर ग्रोथ आना एक्सपेक्टेड है? Due to increase in demand for nutritious animal feed, right. So B H A basically ये लोग सल्फर फ्री बनाते हैं। Again they are the number one in producing this B H A. Performance chemicals में इनके तीन प्रोडक्ट्स है, दो की हम बात कर चुके हैं, तीसरा जो है that is ascorbyl palmitate. So A P, अगर मैं नाम गलत ले रही हूँ तो। सो ए पी जो है इनका थर्ड प्रोडक्ट है इन परफॉर्मेंस सेगमेंट। अब ए पी बेसिकली किससे बनता है? तो आपका जो एस्कॉर्बिक एसिड है that is vitamin C, उससे बनता है। और बेसिकली uh, ये आपके क्रीम्स में बहुत यूज़ होता है as an anti ageing, anti antioxidant. ये जो आपके कॉस्मेटिक इंडस्ट्री है वहाँ पर बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। So almost company second largest producer of A P है। अब हम बात करते हैं इनके फार्मास्यूटिकल सेगमेंट की। सो, जो परफॉर्मेंस सेगमेंट है वो almost seventy percent of revenue contribute करता है। फार्मास्यूटिकल में जो, जो इनका पहला प्रोडक्ट है वो है ग्वाइकॉल। सो बेसिकली ग्वाइकॉल ये जो थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है ग्वाइकॉल की। कैमलिन और Solvay these are the largest producers, third is Clean Science. अब ग्वाइकॉल बेसिकली ये लोग, अब यहाँ पर ग्वाइकॉल में इनके मार्जिन्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं अगर आप कैमलिन से कंपेयर करोगे तो। सो ग्वाइकॉल ये जो देते हैं ये फार्मा इंडस्ट्री को देते हैं, तो ग्वाइकॉल आपका जो कफ सिरप होता है वहाँ पे यूज़ होता है। और सेकेंड एप्लीकेशन ग्वाइकॉल का होता है जो वैनिलीन बनाने में। So valine vanillin is a synthetic vanilla. So जो नॉर्मल अगर आप नेचुरल नेचुरल एक्सट्रैक्ट के थ्रू वनीला बनाओगे तो वो पूरी डिमांड मीट नहीं करेगा। सो, इसलिए हमें सिंथेटिक वनीला बनाना पड़ता है जिसके लिए ग्वाइकॉल यूज़ होता है। सो, जो कैमलिन है वो बेसिकली वैनिलीन प्रोडक्शन के लिए ग्वाइकॉल देती है। कैमलिन का ध्यान फार्मा में इतना नहीं है, आ, लेकिन फार्मा में जो ग्वाइकॉल यूज़ हो रहा है कफ सिरप में वहाँ पर रियलाइजेशन बहुत ज़्यादा होता है। ओके, सो इसके वजह से मार्जिन्स कैमलिन के कंपैरिजन में ग्वाइको clean साइंस के बहुत ज़्यादा है। नेक्स्ट इनका प्रोडक्ट है डीसीसी, अगेन फार्मा में। तो डीसीसी इन्होंने बेसिकली 2020 में ही बनाना शुरू किया है। तो इस यहाँ से मार्केट जैसे आप एम ई एच क्यू देख लो, बी एच के देख लो, आप ग्वाइकॉल देख लो, तो काफ़ी अच्छा इनका मार्केट शेयर है वहाँ पर। लेकिन जो डी सी सी है वहाँ पे आज तक इतना मार्केट शेयर नहीं है अभी तक, क्योंकि ट्वेंटी ट्वेंटी में ही इन्होंने वो प्रोडक्ट लॉन्च किया है। सो धीरे धीरे करके ये मार्केट शेयर भी वहाँ से ले लेंगे। सो डी सी सी इनका सेकेंड प्रोडक्ट हो जाता है फार्मा में and almost seventeen percent revenue pharmaceutical segment से क्लीन साइंस को आता है। नेक्स्ट सेगमेंट है इनका एफ एम सी जी केमिकल्स, तो यहाँ से ऑलमोस्ट इनका थर्टीन परसेंट के आसपास रेवेन्यू आता है। यहाँ पर फोर एम ए पी इनका एक प्रोडक्ट है, तो ये कहाँ यूज़ होता है, तो आपके जो यूवी ब्लॉकर्स होते हैं, जो सनस्क्रीन्स होते हैं, वहाँ पे बेसिकली ये केमिकल यूज़ होता है। और ये कंपनी जो ये केमिकल बनाती है वो विदाउट एल्यूमिनियम क्लोराइड बनाती है, मतलब जो दूसरे मैन्युफैक्चरर्स अगर एल्यूमिनियम क्लोराइड यूज़ करके बनाते हैं, ये उससे नहीं बनाती हैं। और क्योंकि एल्यूमिनियम क्लोराइड हजार्डस होता है, so this company is this company doesn't use aluminium chloride. अगर कंपनी की कुछ अच्छी चीज़ों की बात करें तो जैसे फर्स्ट जो हमने बात की थी एनिसोल, तो ये लोग एनिसोल बाहर भी थोड़ा बहुत बेचते हैं, लेकिन मेजॉरिटी एनिसोल ये खुद के खुद के लिए यूज़ करते हैं जो प्रोडक्ट्स बनाने के लिए। और वेपर बेस बनाने की वजह से इनको बहुत ज़्यादा कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस वहाँ पर इन, इनको मिला है। So again this is very good thing. फिर ये लोग जो प्रोसेसेस डेवलप करते हैं, technology डेवलप करते हैं, उसके बाद एक बार उन्होंने प्रोसेसेस डेवलप कर लिए, फिर एक वर्ल्ड स्केल्स कैपेसिटी लगाते हैं, वो इतने बड़े बन जाते हैं कि जो कॉम्पिटिटर है वो एंटर हो ही नहीं सकता। इनके जो एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स है उसमें तो मार्जिन्स काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जब ये एग्जिस्टिंग प्रोडक्ट्स, जब ये नए प्रोडक्ट्स थे तो तब इनके मार्जिन्स ऑलमोस्ट 25 टू 26% थे, लेकिन इन लोग ने एफिशिएंसीज नई अब बिल्डअप की, ठीक है, उसके वजह से इनके मार्जिन्स बढ़े। तो जो न्यू प्रोडक्ट्स आएंगे, जो ये लोग न्यू प्रोडक्ट्स पे काम कर रहे हैं, तो उसमें भी मार्जिन्स अच्छे रहेंगे, लेकिन इतने अच्छे अभी स्टार्टिंग में नहीं रहेंगे। धीरे धीरे करके जैसे जैसे एफिशिएंसीज बिल्डअप होंगी, उस वो उन प्रोडक्ट्स के भी मार्जिन्स इतने हाई हो जाएंगे as a time passes. So अगर मैं मार्जिन सस्टेनेबिलिटी की बात करूँ तो येस, मार्जिन्स आर सस्टेनेबल, लेकिन इससे ज़्यादा बढ़ेंगे क्या margins? I don't think so, क्योंकि these are the peak level margins. तो एक बार मैनेजमेंट से किसी ने पूछा था कि इससे ज़्यादा क्या आप मार्जिन्स बढ़ाएंगे, तो दे वर लाइक कि अगर इससे ज़्यादा मार्जिन्स बढ़े तो we'll kill our customers, right. So these are the peak level margins, लेकिन मार्जिन्स आर सस्टेनेबल. नए कॉम्पिटिटर से इनके इनके साथ कम्पीट करना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि जेस्टेशन पीरियड थोड़ा लॉन्ग हो जाता है, इतनी सारी हैवी इन्वेस्टमेंट्स करनी पड़ेगी जो भी नया कॉम्पिटिटर आएगा। और अगर मैं इनके कस्टमर्स की बात करूं तो आप विनती हो गया, विनती एक इनका कस्टमर हो गया, एस आर एफ इनका कस्टमर है, बेयर ए जी इनका कस्टमर है। कैपेक्स की बात करें तो यस, कंपनी आगे के एक दो सालों में काफ़ी ज़्यादा कैपेक्स करने वाली है और नए नए प्रोडक्ट्स में आने वाली है, जैसे स्टेबलाइजर्स हो गया आपका, इंटरमीडिएट्स हो गया, सो बेसिकली डाउनस्ट्रीम प्रोडक्ट्स में भी आने वाली है। तो एक दो प्रोडक्ट्स की तो मैंने आपको नाम भी बता दिए, जो एक प्रोडक्ट जो ग्वाइकॉल के थ्रू ये लोग बना रहे हैं, तो नए नए प्रोडक्ट्स इनके आने वाले हैं, कैपेक्स आगे होने वाला है।
और ट्वेंटी ट्वेंटी में भी इन्होंने काफ़ी कैपेक्स किया था ट्वेंटी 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 वन में जो अभी चल रहा है और आगे भी इनका कैपेक्स होने वाला है। सो नए प्रोडक्ट्स येस आने वाले हैं, इसको शायद थोड़ा टाइम लगेगा but they are working on the new products. इनकी आर एन डी जो है बहुत अच्छी आर एन डी है, बहुत स्ट्रॉन्ग आर एन डी है। ये लोग खुद प्रोसेसेस बनाते हैं, you know technologies बनाते हैं और उसके ऊपर ये लोग बहुत अच्छे से काम करते हैं, जिससे इनको कॉस्ट कॉम्पिटिटिवनेस मिलता है। कंपनी फिर H A L S series में भी आ रही है, जैसे हिंडर्ड एमाइन लाइट स्टेबलाइजर्स। उसका एप्लीकेशन आप देखोगे तो पेंट हो गया आपका, वाटर ट्रीटमेंट हो गया, कोटिंग्स हो गया, यहाँ पर यूज़ होता है। अब हम थोड़े नंबर्स देख लेते हैं, सेगमेंट वाइज भी देखेंगे और टोटल भी देखेंगे। तो अगर आप परफॉर्मेंस केमिकल्स देखोगे तो ऑलमोस्ट एफ वाई 2018 में जो 1465 मिलियंस था, आज वो 2021 में almost three three thousand five forty eight millions, that is three three hundred and fifty four crores के आसपास। अगर मैं परफॉर्मेंस केमिकल्स की बात करूँ तो। फार्मास्यूटिकल्स में आप देखोगे जो 2018 में जो 496 मिलियंस था मिलियंस था रेवेन्यू, आज वो ऑलमोस्ट 830 मिलियंस हो चुका है, दैट इज़ 83 करोड़। अगर आप एफएमसीजी केमिकल्स में देखोगे तो 332 मिलियन से ऑलमोस्ट आज 632 मिलियंस के आसपास पहुंच चुका है। फिर अगर आप रेवेन्यू सी ए जी आर देखोगे तो ऑलमोस्ट जो 2018 में जो 2427 टोटल रेवेन्यूज थे उनके इन मिलियंस, आज वो ऑलमोस्ट 5124 मिलियंस हो गए, मतलब ऑलमोस्ट फाइव फाइव हंड्रेड एंड twelve crores के आसपास। अगर आप एबिडा एबिडा मार्जिन देखोगे, सी इनके मार्जिन्स कितने अच्छे मार्जिन्स है। जो 2018 में 30 परसेंट था, आज वो 51 परसेंट है। हमने इसकी रीजंस की बात की थी, एनिसोल का जो बैकवर्ड इंटीग्रेशन हुआ था और जो वेपर फेस टेक्नोलॉजी के थ्रू वजह से इनके एबिडा मार्जिन्स बहुत बढ़े। पैट मार्जिन्स भी आप देखोगे तो आज ऑलमोस्ट 39 परसेंट के आसपास है, which is very good. R O C आप देखोगे तो एफ वाई ट्वेंटी वन में ऑलमोस्ट 73 के आसपास है, अगर आप उसको कैश निकाल दोगे तो। और इनका जो नेट फिक्स्ड एसेट टर्नओवर है वो ऑलमोस्ट 2.8x है, विच इज़ वेरी गुड. तो एबिडा मार्जिन्स इतने अच्छे से क्यों बढ़े? एक तो आपका revenue mix, product mix change हो गया, जैसे मैंने कहा कि बी एच ए से काफ़ी अच्छा इनको पैसा आने लगा, M E M E H Q से काफ़ी अच्छा पैसा आने लगा, और हमने एनिसोल की तो बात कर दी थी। अब हर एक कंपनी जब भी आप एनालाइज करते हो उसमें एक ना एक क्रक्स होता है, एक कड़ी होती है, वो आपको अगर मिल गई तो बाकी सारी चीज़ें आपका सब कॉन्फिडेंस बढ़ा देती है। तो इस कंपनी में वो जो वैल्यू चेन की हमने बात की थी, दैट इज़ द कड़ी, that is the crux of this company. So personally yes, मुझे ये कंपनी अच्छी लगती है। और मैंने आईपीओ में अप्लाई भी किया था बट नहीं मिला। सो वैल्यूएशन की अगर मैं बात करूं तो वैल्यूएशन तो देखिए, क्योंकि सब कुछ अच्छा है इस कंपनी में, डेट नहीं है, ओके, जो भी ये लोग कैपेक्स कर रहे हैं इंटरनल एक्रूअल से कर रहे हैं, नंबर्स काफ़ी अच्छे हैं। आप अगर नंबर्स देखोगे, सी ए जी आर ग्रोथ देखोगे तो बहुत अच्छे से नंबर्स बढ़े हैं, राइट। सो इस वजह से भी इसको वैल्यूएशन भी उतना हाई मिला है, राइट। और लेकिन अभी अभी अगर मैं वैल्यूएशन की बात करूँ तो येस वैल्यूएशन एक्सपेंसिव है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंसिव है, लेकिन ग्रोथ नंबर्स भी इसके काफ़ी अच्छे हैं और आगे जाके भी हमको ये, जैसे मैंने कहा कि मार्जिन सस्टेनेबल लगते हैं और आगे भी काफ़ी अच्छे नंबर्स हमको देखने को मिलेंगे। इसी वजह से मार्केट इसको काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएशन दे रहा है। और स्पेशलिटी केमिकल्स तो आप देख रहे हो, आपको कोई भी कंपनी उठा लो स्पेशलिटी केमिकल में, मार्केट ने उसको काफ़ी अच्छा वैल्यूएशन दिया है। लेकिन बाकी सारे कंपनी के हिसाब से इनको मार्केट ने बहुत बहुत ज़्यादा वैल्यूएशन क्यों दिया है, क्योंकि आप इनके मार्जिन नंबर आपको देख, आप अगर देख रहे होंगे, राइट, इस रीज़न की वजह से मार्केट इससे काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्ट कर रहा है और ज़्यादा वैल्यूएशन दिया है। अब वैल्यूएशन is expensive, yes. अगर आपको ये कंपनी अच्छी लगती है और इन्वेस्ट करना है तो आप you know dips पे इसको बाय कर सकते हैं, या तो आप एंटर होने के बाद आगे जब भी डिप्स आएंगे आप तब एक्यूमुलेट कर सकते हैं। Now you have to decide कि क्या आपको ये कंपनी में इन्वेस्ट करना है कि नहीं। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर लिख के बताइएगा कि आप क्या इस कंपनी में इन्वेस्ट करने वाले हैं या कर चुके हैं, या आपको आईपीओ में क्या ये कंपनी मिली है। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर हाँ तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। जय हिंद एंड नमस्ते।